लीत नुसिए तो सवाम जी जो एक बड़ी वाली फाइ्टूंग है जो काफी लोगों को क्लियरली दिखती है और उससे देखके काफी लोग आश्चरशक derechos चक्केत वो स्वाम जी हम देखते हैं लीको डर्मा में विठी लिगो में ये भी एक नया काम किए हम तो उसमें स्वाम जी जो सफेद दाग है इसके फिल्ग है जो सफेद रंग फो चुकी है सफेद को काला करते थे सभेट को काला काला मतलब नॉर्मल नॉर्मल स्वाम जी तो यह जो सेल्स हैं यहां भी स्वाम जी बाद रीजिमिनेशन की है हमारे इसकिन के नीचे एक सेल्स होते हैं एक सैट अप सेल्स होते हैं इनको बोलते हैं मिलेनोसाइट इनका काम होता है हमारे स्किन को रंग देना हर किसी के अंदर जैसा जैसा रंग है वो बताता है कितना हमारे अंदर मिलेनोसाइड्स हैं जो लोग अफरीका में रहते हैं जिनका स्किन का कलर बहुत डार्क है उनके अंदर वो सेल्स बहुत ज्यादा मात्रम हैं और जो यूरोप में रहते हैं, अमेरिकास में रहते हैं, जो ज़्यादा गोरे चिट्टे हैं, उनके अंदर वो सेल्स कम मात्रा में हैं, हम बारतियों हमें लगवाग बीच का है, इसलिए हम घहुआ रंगे रहते हैं, तो जहां भी जो वाइट पैचेज आ जाते हैं, जो स्किन पर वाइट मार्क्स आ जाते हैं, वो उन सेल्स की आतो कमी की बज़े से, या उन सेल्स के दोवारा जो सिगनल जा रहे हैं, उनकी कमी की बज़े से होता है, तो स्वाम जी हमने अपने लेब में उन सेल्स स्वामजी बढ़ते हुए देखा और स्वामजी as a biomedical scientist स्वामजी बहुत satisfying होता है कि आप देख पा रहे हैं कि जो cells है वो बास्ता में अपने अपना phenotype change कर रहे हैं सिर्फ एक औशिदी की presence है अपने मूल सरूप में आ जाते हैं स्वामजी बड़ी बात थी तो वो स्वामजी ऐसा लगा कि थोड़ा उसके बारे माच और बताना चाहिए था क्योंकि वो एक ऐसी finding है जो कि लिली सबको दिखती है genes, proteins, RNA वो आँखों से नहीं दिखते पर स्वामजी तो cellward level पर जो काली सेल जो सफेज सेल थी आप उसे काला कर रहे होते हैं और वो सबको बहुत अच्छे से आता है समझे में स्वामजी